हाँ जी, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel sky chemistry classes में। और आज की इस क्लास में अपन देखेंगे यौगिकों का सूत्र और संपूरित रिक्तियों की संख्या। जब अवयवी कण निबिड़ संकुलित होते हैं तो उस निबिड़ संकुलित संरचनाओं के निर्माण के दौरान जब अवयवी कण पास पास आते हैं, एक दूसरे को निकट करने का प्रयास करते हैं, उस स्थिति में दो प्रकार की रिक्तियां बनती है और वो रिक्ति होती है एक चतुष्फलकीय और एक अष्टफलकीय। यदि किसी क्रिस्टल जालक संरचना में अवयवी कणों की संख्या मान लीजिए n है, तो वहां चतुष्फलकीय रिक्तियां कितनी होगी? 2n। अवयवी कण n है तो अष्टफलकीय रिक्तियां वहां होंगी n और चतुष्फलकीय रिक्तियां होंगी 2n। ये अपन पीछे पढ़ चुके हैं। अब जब ठोस में अवयवी कण निबिड़ संकुलित होकर के H C P, C C P, F C C जो भी संरचना बनाते हैं तो दो प्रकार की रिक्तियां बनती है, दो प्रकार के गर्त बनते हैं, एक चतुष्फलकीय एक अष्टफलकीय। यदि उस क्रिस्टल जालक के निर्माण में अवयवी कण n लगते हैं तो चतुष्फलकीय रिक्तियां बन जाएगी 2n और अष्टफलकीय रिक्तियां होंगी n। अब क्रिस्टल जालक के निर्माण में जो क्रिस्टल जालक बनता है उसके निर्माण में ऋणायन जो है वो जाल का निर्माण करते हैं और धनायन जो है वो रिक्तियों को ग्रहण करते हैं। धनायन रिक्तियों को ग्रहण करते हैं और ऋणायन जाल बनाते हैं। ऋणायन क्रिस्टल जालक बनाते हैं, क्रिस्टल जालक, और धनायन रिक्तियों को ग्रहण करते हैं, रिक्तियों को ग्रहण करते हैं। अब यदि आकार में छोटा धनायन है तो रिक्ति जिसमें धनायन जाएगा वो होगी चतुष्फलकीय। ये चतुष्फलकीय, इसमें जाएगा छोटा धनायन, और अष्टफलकीय रिक्तियां इसमें बड़ा धनायन होगा। यानी रिक्तियों को ग्रहण करेंगे धनायन, लेकिन छोटा है धनायन आकार में तो चतुष्फलकीय, बड़ा है तो अष्टफलकीय रिक्ति को ग्रहण करेगा। ऋणायन क्रिस्टल जालक का निर्माण करते हैं और धनायन रिक्तियों को ग्रहण करते हैं। अब कुल उपलब्ध स्थानों में से जो स्थान धनायनों द्वारा ग्रहण किए जाते हैं, यानी जो रिक्तियां हैं उनकी जितनी पूर्ति की जाती है उस अंश के आधार पर यौगिकों के सूत्र निर्धारित किए जा सकते हैं।
कि कुल उपलब्ध रिक्तियों का वह स्थान जो क्या करते हैं, धनायन ग्रहण करते हैं, उसके अंश के आधार पर अपन किसी यौगिक का सूत्र निर्धारित कर सकते हैं। तो अपने पास यौगिकों के सूत्र निर्धारित करने के इस प्रकार के सवाल मिलेंगे। देखो, एक यौगिक दो तत्वों एक्स और वाई से निर्मित है। वाई परमाणु सीसीपी बनाता है, यानी जो जाल बनाता है वो ऋणायन, यानी वाई कौन है, वाई ऋणायन है। एक्स सभी अष्टफलकीय रिक्तियों में भरे होते हैं, तो यौगिक का सूत्र ज्ञात कीजिए। तो कौन कौन से तत्व है, एक्स और वाई दो लगे हुए हैं। वाई ऋणायन है तो बाद में लिखा जाएगा, एक्स धनायन है तो पहले लिखा जाएगा। एक्स सभी अष्टफलकीय रिक्तियों को, तो मान लीजिए अवयवी कणों की संख्या एक है तो वाई कितना है, एक मान लेते हैं। अब एक्स अष्टफलकीय रिक्तियों को ग्रहण करता है, तो जितने अवयवी कण अपन ने वाई को माना है, ऋणायनों की संख्या को माना है, अवयवी कण माना कि एक है, तो वाई को अपन वन मान लेते हैं। अष्टफलकीय रिक्तियों की संख्या कितनी होगी, एक ही होगी, और वो अष्टफलकीय रिक्तियों में कौन जाएगा, एक्स जाएगा। अवयवी कण अपन ने मान लिया है एक, जो जाल बनाता है वो एक है। अब अष्टफलकीय रिक्तियां अवयवी कण जितने होंगे उतने ही क्या होंगे, अष्टफलकीय रिक्तियां होंगी। अब अष्टफलकीय रिक्ति अवयवी कण एक माना है तो अष्टफलकीय रिक्ति भी एक होगी, उसका कितना भाग, सारा। अष्टफलकीय रिक्तियां सारी भरी हुई है, यानी एक अष्टफलकीय रिक्ति है, एक ही अवयवी कण है, एक ही अष्टफलकीय रिक्ति है और सभी अष्टफलकीय रिक्तियां भरी हुई है, एक्स भरे हुए हैं उनमें, कोई खाली नहीं है। तो देखो एक अनुपात एक आ गया, तो यौगिक का सूत्र हो जाएगा एक्स वाई। इस तरीके से अपन हल कर लेंगे। फिर नेक्स्ट है तत्व बी एच सी पी जालक बनाता है, यानी बी ऋणायन हो गया और दूसरा है ए धनायन हो गया। एच सी पी जालक बनाता है, तो मान लीजिए अपने पास, इधर कर लेते हैं, ये ए है, ये बी है, बी क्या बनाता है, एच सी पी जालक बनाता है, तो ये एक है मान लीजिए। तो ये चतुष्फलकीय रिक्तियों की बात कर रहा है, तो यदि अवयवी कण एक है तो चतुष्फलकीय रिक्तियां कितनी हो जाएगी, दो। और इन चतुष्फलकीय रिक्तियों को या अष्टफलकीय रिक्तियों को कौन ग्रहण करता है, धनायन, यानी ए ग्रहण करेगा। अब वो लिखता है कि बी एच सी पी जालक बनाता है, तो बी की अपन ने एक मान लिया। फिर तत्व ए के परमाणु दो बटा तीन चतुष्फलकीय रिक्तियों को ग्रहण करते हैं। यदि बी का अवयवी कणों की संख्या अपन ने एक मानी है तो अष्टफलकीय रिक्तियां होंगी एक, चतुष्फलकीय होंगी दो, ये दो। अब वो कह रहा है कि चतुष्फलकीय रिक्तियों का दो बटा तीन, यानी जो दो उपलब्ध हैं उनका भी दो बटा तीन हिस्सा ग्रहण करता है कौन, धनायन ए। तो ये स्थिति हो जाएगी दो का दो बटा तीन। अब इस संख्या को आप पूर्णांक में बदल लो, यदि मैं इसको तीन से गुणा कर दूं तो ये हो जाएगा चार बटे तीन और बी कितना हो जाएगा, ये दो दूनी चार बटे तीन और ये एक, इसको भी तीन से गुणा कर दो और इसको भी तीन से, तो तीन से तीन कैंसिल और ये हो जाएगा ए फोर बी थ्री। यौगिक का सूत्र हो जाएगा A four B three. Next देखो, एक यौगिक दो तत्वों एम और एन से मिलकर बना हुआ है। तत्व एन, एम और एन से मिलकर बना हुआ है, ये एम और एन। एन सीसीपी संरचना बनाता है, सीसीपी बनाता है एन, तो इसको एक मान लो। अब वो चतुष्फलकीय रिक्तियों की बात करता है, तो चतुष्फलकीय यदि अवयवी कणों को एक मानते हो, चतुष्फलकीय रिक्तियां उसकी दोगुनी हो जाएगी। अवयवी कण एन तो चतुष्फलकीय रिक्तियां टू एन। अब वो चतुष्फलकीय रिक्तियां एक यौगिक दो तत्व एम और एन से मिलकर बना हुआ है, एन सी सी पी बनाता है, तो एन सी सी पी बनाता है, इसके अवयवी कणों को एक मान लिया, एक मान लो। फिर एम के परमाणु चतुष्फलकीय रिक्तियों का एक बटा तीन। अब चतुष्फलकीय रिक्तियां जो है वो अवयवी कण जितने हैं उनका दोगुनी होगी, तो एक है तो दो हो जाएंगे। इनका कितना भाग ग्रहण करता है एम, एक बटा तीन, तो दो का एक बटा तीन कर दो, क्या हो जाएगा एम एन दो बटा तीन और एक, तीन से गुणा कर दो पूर्णांक में बदल जाएगी, तीन से तीन कैंसिल, ये हो जाएगा एम टू एन थ्री। यौगिक का सूत्र हो जाएगा एम टू एन थ्री। इस तरीके से अपन यौगिकों के सूत्र ज्ञात कर सकते हैं यदि अपने को संपूरित रिक्तियों का अंश मालूम है कि वो कितना हिस्सा ग्रहण करती है। रिक्तियों का कुल उपलब्ध रिक्तियों का कितना हिस्सा जो है वो धनायन द्वारा ग्रहण किया जाता है, दो बटा तीन, एक बटा तीन, तो आसानी से अपन क्या कर सकते हैं, सूत्र ज्ञात कर सकते हैं। तो क्या करना है, ऋणायन जो बनाता है जालक उसको एक मान लो। अब वो कहता है चतुष्फलकीय रिक्तियां, तो चतुष्फलकीय रिक्तियां एक की दुगुनी दो कर लो। और वो अष्टफलकीय कहता है तो अष्टफलकीय रिक्तियां अवयवी कणों की संख्या के बराबर ही होगी। ऋणायन को एक मान लेना है। फिर वो चतुष्फलकीय अष्टफलकीय रिक्तियों की बात करेगा धनायन के लिए, तो चतुष्फलकीय तो दो कर लो और अष्टफलकीय तो एक मान लो। फिर वो कहता है एक का एक बटा आठ हिस्सा ग्रहण करता है तो एक का एक बटा आठ कर दो, एक का एक बटा दो कर दो, या पूरी ग्रहण कर लेता है तो पूरा लिख दो, और फिर अनुपात आसानी से निकाले जा सकते हैं। इस तरीके से अपन यौगिक का सूत्र और संपूरित रिक्तियों की संख्या निर्धारित कर सकते हैं।
अब देखो अपन एकक कोष्ठिका की विमा संबंधित गणनाएं, गणनाओं के लिए सूत्र काम में लेंगे, जैसे घनत्व है, एकक कोष्ठिका के किनारे की लंबाई है, उनके लिए। तो एकक कोष्ठिका का घनत्व जो है उसके लिए फॉर्मूला क्या हो जाएगा, तो एकक कोष्ठिका का घनत्व बराबर हो जाएगा एकक कोष्ठिका का द्रव्यमान बटा आयतन। तो एकक कोष्ठिका का आयतन क्या होगा, ए क्यूब, लंबाई गुणा चौड़ाई गुणा ऊंचाई, ये तो हो जाएगा उसका आयतन। एकक कोष्ठिका का द्रव्यमान क्या होगा, एकक कोष्ठिका का द्रव्यमान वो हो जाएगा एकक कोष्ठिका में अवयवी कणों की संख्या गुणा एक कण का द्रव्यमान, कि अवयवी कणों की संख्या कितनी है। तो एकक कोष्ठिका, एकक कोष्ठिका में अवयवी कण, अवयवी कणों की संख्या गुणा एक कण का द्रव्यमान, एक कण का द्रव्यमान। अब मान लीजिए एक कोष्ठिका का द्रव्यमान जो है वो हो जाएगा, एक कोष्ठिका में अवयवी कणों की संख्या z है और एक कण का द्रव्यमान है स्मॉल m, तो हो जाएगा z इंटू एम, एक कोष्ठिका का द्रव्यमान। अब घनत्व आपको पता है, घनत्व d is equal to होता है द्रव्यमान बटे आयतन। तो एक कोष्ठिका का घनत्व क्या हो जाएगा, एक कोष्ठिका का घनत्व है बराबर एक कोष्ठिका का द्रव्यमान कितना, z इंटू एम बटा एक कोष्ठिका का आयतन ए क्यूब। घनत्व बराबर होता है द्रव्यमान बटे आयतन। तो एक कोष्ठिका का द्रव्यमान हो जाएगा अवयवी कणों की संख्या गुणा एक कण का द्रव्यमान बटा एक कोष्ठिका का आयतन हो जाएगा ए क्यूब। अब एक कण का द्रव्यमान वो कैसे निकालेंगे, एक कण का द्रव्यमान बराबर होता है मोलर द्रव्यमान बटा अवोगाद्रो संख्या। कि टोटल अपने पास किसी यौगिक का मोलर द्रव्यमान है, उसमें अवोगाद्रो संख्या का भाग दे दें तो अपने पास एक कण का द्रव्यमान आ जाएगा। क्योंकि एक मोल में अवयवी कणों की संख्या छः पॉइंट जीरो दो दो गुणा दस की घात तेईस होती है। मोलर द्रव्यमान दे रखा है, उसमें किसका भाग दे दो? अवोगाद्रो संख्या का, तो अपने पास एक कण का द्रव्यमान आ जाएगा। यदि मोलर द्रव्यमान को मैं कैपिटल एम से दर्शाऊं और अवोगाद्रो संख्या को एन ए से, तो एक कण का द्रव्यमान स्मॉल एम बराबर मैं लिख सकता हूं डी घनत्व बराबर Z into molar mass molar द्रव्यमान बटा ए क्यूब गुणा एन ए। जेड एक कोष्टिका में अवयवी कण, एम कैपिटल एम मोलर द्रव्यमान, मोलर द्रव्यमान, एन ए अवोगाद्रो संख्या, अवोगाद्रो संख्या, ए क्यूब कोष्टिका का आयतन और डी है घनत्व। तो अपन एक कोष्टिका के घनत्व की गणना कर सकते हैं। एक कोष्टिका में अवयवी कणों की संख्या इंटू मोलर द्रव्यमान बटा ए क्यूब, एक कोष्टिका के किनारे की लंबाई है ए, आयतन हो जाएगा ए क्यूब इंटू अवोगाद्रो संख्या। कि जैसे ये एक कण का द्रव्यमान जो है वो अपने को देखो कैलकुलेट करने के लिए स्मॉल एम बराबर एम बटा एन ए दिया है, तो इसमें थोड़ा सा ये देख लेते हैं अपन कि मोलर द्रव्यमान मान लीजिए 40 ग्राम प्रति मोल है और अवोगाद्रो संख्या है वो है छः पॉइंट जीरो दो दो गुणा दस की घात तेईस परमाणु प्रति मोल। एक मोल में इतने कण होते हैं। टोटल अपने पास द्रव्यमान इतना है, कणों की संख्या का भाग दे दें तो एक कण का द्रव्यमान अपने पास आ जाएगा, मोल से मोल कैंसिल हो जाएगा और ग्रामों में अपने पास क्या आ जाएगा, एक परमाणु का ग्राम प्रति परमाणु आ जाएगा। ये हो जाएगा चालीस बटे छः पॉइंट जीरो दो दो दस की घात तेईस ऊपर आ जाएगा माइनस का और ग्राम हो जाएगा प्रति परमाणु। इस तरीके से देखो ये कैलकुलेट हो जाएगा हर एक परमाणु का द्रव्यमान। तो सिंगल परमाणु का द्रव्यमान ज्ञात करने के लिए मोलर द्रव्यमान में क्या दे दो, अवोगाद्रो संख्या का भाग दे दो। इसलिए अपन ने क्या किया, स्मॉल एम की जगह कैपिटल एम बटा एन ए लिखा है। तो अपने पास फाइनल सूत्र आ जाता है डी बराबर Z into molar mass, molar द्रव्यमान बटा N A into A cube. ये फॉर्मूला अपने को याद रखना इंपॉर्टेंट है। तो ये एकक कोष्ठिका की विमा संबंधी गणनाएं इस सूत्र की सहायता से अपन कर सकते हैं। Thank you.